Hello students, welcome back to our channel. Guys क्या पढ़ रहे थे हम लोग? यही चैप्टर, करेक्ट ना? कौन सा? Atomic and molecular structure, ठीक है। This model we are, we have already started, correct? Okay, क्या क्या पढ़ा है हम लोग अब तक वीडियो में? आई होप आपने वीडियो देखे होंगे। हमने अब तक पढ़ लिया है Dalton's atomic model, Bohr's atomic model, Rutherford atomic model, ठीक है। उसके बाद फिर हमने क्या पढ़ा था? Quantum mechanical model of an atom, ठीक है। लास्ट वीडियो में हमने क्या पढ़ा? Quantum mechanical model of an atom. चलो आज के वीडियो में आगे बढ़ते हैं, इसी चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं, जहां पे हम लोग न्यू एडिशनल थिंग्स लर्न करेंगे, जैसे कि what is atomic orbital, correct, the difference between orbital and orbit, ये डिफरेंस भी कंप्लीट कर लेंगे आज। आज हम लोग शेप भी देख लेंगे, ऑर्बिटल के कैसे शेप होते हैं actually, okay, based on that you know the transition of electron within the orbit और orbital, that also will going to learn over there. और आज के ही वीडियो में हम लोग कंप्लीट करेंगे electronic configuration of an element, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है उसकी डिटेल, और तीन जो मेजर रूल्स है, Pauli's exclusion principle, Hund's rule of maximum multiplicity and Aufbau principle, ये तीनों रूल हम लोग समझने, समझ लेंगे अच्छे से। एंड आई होप आपको अगर ये समझेगा तो डेफिनेटली आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख पाओगे। अंडरस्टूड? ओके, तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज का लेक्चर इंटरेस्टिंग होने वाला है गाइस, ओके, जहां पे हम लोग बेसिक थिंग्स लर्न करेंगे। चलो पहला तो हम लोग शुरू करते हैं with the atomic orbitals. Atomic orbitals, see here, atomic atomic orbitals, ठीक है गाइस। अब Atomic Orbitals है क्या चीज, ठीक है। Atomic orbitals, what we studied, subshells, subshells are the atomic orbitals. कौन कौन से Atomic Orbitals होते हैं गाइस? कौन कौन से Atomic Orbitals होते हैं, ठीक है। पहला तो S, correct, S atomic orbital. दूसरा क्या है? P, करेक्ट। तीसरा क्या है? D, और चौथा क्या है? F। तो ये जो ये चार टोटल ऑर्बिटल्स होते हैं। कौन कौन से? F, P, D and F, these are the four orbitals only, ठीक है। हर एक शेल में, okay, it is not compulsory कि हर हर ऑर्बिट में ये ऑर्बिटल्स होंगे, हर शेल में ये ऑर्बिटल्स होंगे, बराबर है। फर्स्ट शेल में सिर्फ एस ही होगा, सेकेंड शेल में एस एंड पी ऑर्बिटल होंगे, थर्ड शेल में एस पी डी होगा, फोर्थ शेल में S P D and F, चारों के चारों ऑर्बिटल्स होंगे, फिफ्थ में भी वही होंगे, S P D F and all, बराबर है। तो जैसे जैसे you know हम लोग न्यूक्लियस से दूर चले जाएंगे, यानी first shell, second shell, third shell, fourth shell, number of addition of orbitals भी इंक्रीज होता जाएगा, बराबर है। ऑर्बिटल्स भी इंक्रीज होता जाएगा एंड then electronic accommodation वो भी इंक्रीज होते जाएंगे, ठीक है। तो ऑर्बिटल्स कौन सा है? एस पी डी एफ, ये क्लियर हो गया, अंडरस्टूड, क्लियर हो गया, एस पी डी एफ ये ऑर्बिटल्स है। अब चलो पहले उसके शेप देख लेते हैं, शेप, और उसके बाद फिर will go for the the next topic. तो शेप ऑफ द ऑर्बिटल्स, ठीक है, I will write here only shape Orbitals. Okay, shape of orbitals. देखो गाइस, शेप क्या होते हैं ऑर्बिटल के, हम्म, कौन कौन से शेप है एक्चुअली। देखो पहले तो स्टार्ट करते हैं with the s orbital only, ठीक है, एस ऑर्बिटल से शुरुआत कर लेते हैं। S orbital, okay, S orbital का शेप देख लेते हैं, ठीक है। S orbital are guys spherical in shape, ठीक है, कोई भी एस ऑर्बिटल हो, वन एस ऑर्बिटल हो, टू एस ऑर्बिटल हो, थ्री एस ऑर्बिटल हो, सिंपली इसका शेप क्या है, कैसा याद रखना है, spherical, understood, oval shape. So will write over here, S orbital कौन से शेप में है, स्पेरिकल शेप में, अंडरस्टूड। कौन सा शेप है एस ऑर्बिटल का, क्या शेप है, spherical shape, understood, spherical shape, clear हो गया, ठीक है। तो क्या कैसे करेंगे हम लोग वन एस ऑर्बिटल को, समझो कि अपने पास वन एस ऑर्बिटल है, yes we are having one s orbital, तो ये हो जाएगा a shape of one s orbital this way only, okay, where this is the nucleus समझ लो, तो shape of one s orbital. Two s orbital अगर है अपने पास, ठीक है, टू एस ऑर्बिटल, तो अगर समझो ये न्यूक्लियस है, ओके, तो उसका थोड़ा सा शेप बड़ा होगा क्योंकि सेकेंड शेल है, so the shape will be greater, understood, that is two s orbital. अगर थ्री एस ऑर्बिटल है तो ये है अपना न्यूक्लियस समझ लो, इससे भी और बड़ा बना देते हैं थ्री एस ऑर्बिटल। समझ में आ गया, one s, two s, three s, तीनों के तीनों शेप क्या है, स्पेरिकल शेप, अंडरस्टूड। कौन सा shape, spherical shape, okay, clear हो गया। तो शेप ऑफ एस ऑर्बिटल क्या है guys, what is the shape of s orbital, spherical shape, understood, clear हो गया, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट वन, एस तो कंप्लीट हो गया हमारे पास, अभी चलते हैं on the p orbital, the shape of p orbital, क्या the second one p orbital. Guys gym में तो गए होंगे आप लोग, ठीक है, एक्सरसाइज कर रहे होंगे, मसल्स बना रहे होंगे boss, correct no, okay, bicep tricep बना रहे होंगे, करेक्ट। क्या यूज करते हैं आप, हम्म, जनरली कॉमन अगर पहले दिन बंदा जिम में गया, पहले तो स्टार्ट से बट ऑब्वियस डंबल उठाएगा, डंबल उठाएगा, डोले शोले बनाएगा, करेक्ट है ना, ओके। वहीं से यू नो हम लोग समझ लेंगे पी शेप का ऑर्बिटल। पी शेप का जो ऑर्बिटल है, जिम को याद रखने का, सिंपली जिम को याद रखो पी शेप के लिए क्या है, डंबल शेप। कौन सा शेप है, डंबल शेप, ओके, क्या शेप बोल दिया मैंने? जिम में गए हो, जिम या कर, याद करना पी ऑर्बिटल के लिए कौन सा शेप? डम्बल शेप। डम्बल जैसा शेप होता है पी ऑर्बिटल का। सिंपली अगर मैं डायग्राम ड्रॉ करूं तो से दिस वे ये आ जाएगा पी ऑर्बिटल, समझ लो टू पी ऑर्बिटल है, समझ लो। ओके, अब टू पी के लिए तीन ऑर्बिटल्स है, every p orbital will be you know having three p, three orbitals only. P orbitals में भी सब ऑर्बिटल्स है, दैट इज थ्री, वो हो जाएगा पी एक्स, समझ लो मैंने two A two P x लिख दिया तो that is for second shell, P x एक होगा पी वाई और दूसरा हो, तीसरा होगा पी जेड, ठीक है। ये तीनों ऑर्बिटल्स है, कौन कौन से? P x, P Y, P Z, तीन ऑर्बिटल्स होंगे सिंपली। तीनों का तीनों शेप क्या है? डम्बल शेप। कौन सा शेप है? डम्बल शेप सिर्फ हम समझ में आ गया। ओके, अब डायग्राम में अगर ड्रॉ करूं तो कंसिडर करो कि ये सेंटर है, ये हो गया one of the orbital P orbital, ठीक है। तो ये X axis, Y axis and Z axis में two p x, two p y, two p z, similarly three अगर होगा, ठीक है, या फिर मैं ऐसे भी ड्रॉ कर सकता हूँ इसको this way only, both are dumbbell shape, correct. So ये है डम्बल शेप ऑर्बिटल, कौन सा? पी ऑर्बिटल, समझ में आ गया। स्पेरिकल शेप कौन सा है बच्चों? स्पेरिकल शेप किसका कौन सा है? S orbital. एस ऑर्बिटल का शेप क्या? Spherical shape, correct. P orbital का शेप क्या है? डम्बल शेप, अंडरस्टूड, जिसमें होंगे तीन sub orbitals, p x, p y, p z, depending upon the the axis only, ठीक है। सॉरी, अगर सेकंड शेल का पी ऑर्बिटल है तो two p x, two p y, two p z, third shell का हो गया तो three p x, three p y, three p z, fourth shell का हो गया पी ऑर्बिटल तो four p x, four p y, four p z. तो इस तरह से नंबर ऑफ शेल्स के लिए ये ऑर्बिटल्स होंगे, but shell dumbbell shape only, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फिर next one, that is d orbital, d orbital, ठीक है। अब डी ऑर्बिटल का शेप क्या होगा? डम्बल शेप ही है एक्चुअली, यहाँ पे हम लोग कहेंगे डबल डम्बल शेप, ठीक है। The shape of d orbital is double dumbbell shape, so d orbital होगा डबल डम्बल या डबल डम्बल शेप, समझ में आ गया, ठीक है। Spherical shape s orbital, p orbital dumbbell shape, d orbital double dumbbell shape. Diagram कैसे ड्रॉ करेंगे? सी ओवर here, डायग्राम देख लो। तो ये या this is the the shape of d orbital, ठीक है। जो number of, uh, depending upon the, the axis only वो डायरेक्शन चेंज हो जाएगा डी ऑर्बिटल का। डी ऑर्बिटल कौन कौन से है? डी ऑर्बिटल में भी फाइव सब ऑर्बिटल्स है गाइस, ठीक है। कौन सा? D, here I write D X Y, फिर D Y Z, D X Z, D X square minus Y square and D Z square. ये टोटल पांच ऑर्बिटल। देखो D X Y, D Y Z, D X Z, D X square minus Y square, D Z square. Okay, अगर थ्री डी ऑर्बिटल है समझ लो, if we are having a three D orbital, simply इसको कैसे करेंगे, पांच बॉक्स हमें बनाने होंगे। ओके, यहाँ पे सिंपली पांच बॉक्स बनाने के, one two three four and five, तो ये थ्री डी ऑर्बिटल्स हो गए, ठीक है। हर एक ऑर्बिटल कितने इलेक्ट्रॉन कैरी करेंगे, that will going to see in the electronic configuration only, understood. So this way we are going to represent, ठीक है। सेम वे अगर मैं हम लोग पीछे चले जाते हैं फॉर द द पी ऑर्बिटल, तो पी ऑर्बिटल किस तरह से हम लोग ड्रॉ करेंगे, इस वे से समझ लो टू पी ऑर्बिटल है तो सिंपली इसको तीन बॉक्स बनाएंगे, two p x, two p y, two p z. अगर तीन थ्री पी होगा तो three p x, three p y, three p z, इस वे से तो तीन बॉक्स बनाना है, अंडरस्टूड। एंड सिंपली अगर इसको हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे एस ऑर्बिटल को, सिर्फ एक ही बॉक्स, वन एस ऑर्बिटल किस तरह से एक्सप्रेस करेंगे, by putting one box only, ठीक है। One s orbital by putting one box, समझ में आ रहा है। तो एक ऐसे बॉक्स बना लो, वन एस ऑर्बिटल हो गया, ऐसे टू पी ऑर्बिटल, तीन ऐसे बॉक्स बनाना है, ठीक है। And d orbital five, because d orbital के फाइव सब ऑर्बिटल है, X Y, X Z, Y Z, X square minus Y square and D Z square. Okay, अब एफ ऑर्बिटल जो है, f orbital is also like double double shape only guys, ठीक है। The specific shape is no is is beyond our understand understandation. Okay, so that's why what happen कि यहाँ पे स्पेसिफिक शेप के बारे में या फिर डायग्राम दिया नहीं है अपने सिलेबस में, ठीक है, एक स्पेसिफिक डायग्राम दिया नहीं है, but how many f orbitals are there that will going to see over there, ठीक है, तो वो देख लेते हैं हम लोग। So f orbital the fourth one, sorry D लिख रहा हूं मैं, f orbital. Okay, f orbital, so f orbital के टोटल होंगे number of orbitals seven, correct. Total how many orbitals are there? 7. Simply it is represented as uh, से फोर एफ ऑर्बिटल है फॉर एग्जाम्पल, तो हमें सेवन ब्लॉक्स ड्रॉ करना है, one two three four five, one two three four five six and seven, this way only, ठीक है। तो ऐसे सेवन ब्लॉक्स ये करने हैं। एफ ऑर्बिटल में टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, फोर्टीन। तो यहाँ पे वो सेवन ऑर्बिटल्स में सेवन, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स होंगे। So these are this way guys, we need to you know understand the shape of S orbital, P orbital, D orbital. हालांकि S orbital, P orbital, D orbital detail में हमें पढ़ना है यहाँ पे, अंडरस्टूड, ठीक है। So this is all about the shape of the orbitals. अब चले जाते हैं on the the transition of electron from the the energy level, lower energy level to higher energy level, transition of electron पढ़ लेते हैं, ठीक है। That is called to be a you know hydrogen energy level, okay, उसको कहते हैं हम लोग hydrogen energy level. So let's see hydrogen energy level, hydrogen energy level, ठीक है, Hydrogen एनर्जी लेवल। देखो गाइस, जो भी है ये और एनर्जी लेवल है या फिर आप बोल सकते हैं शेल है, okay, which do present around the nucleus, one S हो गया या फिर टू एस हो गया, टू पी हो गया, थ्री एस, थ्री पी, ये शेल्स जो है ये क्या है सिंपली, ये एनर्जी लेवल है, ठीक है। ये क्या है गाइस, एनर्जी लेवल है। और डेफिनेटली पी डी एफ ये क्या है, सब शेल्स है, सब एनर्जी लेवल। अब जो इलेक्ट्रॉन्स जो है, ठीक है, समझ लो इलेक्ट्रॉन वन एस ऑर्बिटल में प्रेजेंट है, कंसिडर करो कि इलेक्ट्रॉन कहाँ पे प्रेजेंट है, वन एस ऑर्बिटल में प्रेजेंट है। तो if electron present in the one s orbital, there might be a chance कि वन एस ऑर्बिटल से नेक्स्ट एनर्जी लेवल में यानी टू एस ऑर्बिटल में वो इलेक्ट्रॉन जंप हो जाए। कहाँ पे, वन एस में से टू एस में वो जंप हो जाए। अब वो कैसे होगा, जब भी कोई इलेक्ट्रॉन स्पेसिफिक एलिमेंट का you know कुछ स्पेसिफिक रेडिएशन एब्जॉर्ब करेगा from the atmosphere, okay, from the the visible region only, ठीक है, तब क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा, okay, electron goes into its excited state only. तो वन एस में से वो इलेक्ट्रॉन टू एस में जा सकता है, ठीक है, या फिर that electron will go into the two p orbital as well, या फिर टू एस में से टू पी, टू पी में से थ्री एस, this way only, ठीक है, so that the transition of electron can be takes place, ठीक है। तो transition between the energy level ये जो होगा because of this two reason only, okay, transition यानी क्या, ट्रांस मींस टू चेंज, ठीक है, तो वन पोजीशन चेंज हो जाएगी लोअर एनर्जी लेवल से हायर एनर्जी लेवल में। वो कैसे चेंज होगा, whenever the electron absorb the energy, ठीक है, whenever the electron absorb the energy, तब electron gets excited, lower energy level, from lower energy it goes into the higher energy level, ठीक है, समझ लो ये लोअर एनर्जी लेवल है, ये हायर एनर्जी लेवल है, तो यहाँ से यहाँ पे जंप हो जाएगा, वन एस और ये टू एस है, कंसिडर करो, ठीक है। And when the electron emit certain amount of radiation, कुछ अगर एम रेडिएशन इमिट करेगा, in that case there is a loss of energy, From higher energy level it goes into the lower energy level, ठीक है। तो transition is from higher to lower, तो लोअर टू हायर होगा जब एब्जॉर्ब करेगा एनर्जी लेवल को, एंड हायर टू लोअर आएगा इलेक्ट्रॉन कब, जब एमिशन रेडिएशन इमिट करेगा इलेक्ट्रॉन। समझ में आ गया? So there is a transition of electron possible within the shell only, ठीक है। दो चीजें से ट्रांजिशन हो सकता है, पहला तो एब्जॉर्प्शन, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ the transition of electron, transition of electron due to two reason, one is absorption या फिर emission, ठीक है, because of absorption, absorption की, किसका, रेडिएशन का, या फिर emission of radiation, because of emission of radiation. अगर ये दो चीजें हो गई, रेडिएशन एब्जॉर्ब कर लिया तो भी ट्रांजिशन होगा, रेडिएशन इमिट कर लिया तो भी ट्रांजिशन होगा, ठीक है। कंसीडर करो कि एक specific radiation, specific radiation absorb कर रहा है सो कोई इलेक्ट्रॉन, तो किस तरह से ट्रांजिशन हो सकता है। If I draw the diagram, okay, मैं डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूँ of the different energy level, ठीक है। समझ लो कि ये वन एस एनर्जी लेवल है, से this is one S energy level, ठीक है, one S energy level containing one orbital only, ठीक है, this is one S orbital, correct. यहां से इलेक्ट्रॉन अगर, अ, एब्जॉर्ब कर रहा है एनर्जी को, थोड़ा सा ऊपर के एनर्जी पे चला जाएगा। Transition of electron from one S to next energy level, समझ लो ये next energy level is two S as well as two P, ठीक है, ये टू एस है, टू पी में तीन ऑर्बिट, तीन ऑर्बिटल्स होंगे जैसे कि हमने बोला, दिस इज टू एस, ये हो जाएगा टू पी, बराबर। There might be a chance कि टू एस टू पी में से may be electron two P में से स्पेशली इलेक्ट्रॉन हायर एनर्जी पे भी चला जाएगा अगर इलेक्ट्रॉन अवेलेबल है तो, by the absorption of energy. किस कौन सी एनर्जी लेवल में जाएगा, थर्ड शेल में। थर्ड शेल के कितने ऑर्बिटल है, three S, three P, three D, ठीक है। तो देखो ये थ्री एस एक ही रहेगा इलेक्ट्रॉन, ये थ्री एस है, ये थ्री पी जिसमें वन टू एंड थ्री, और ये हो गया थ्री डी जिसमें one two three four and five. Okay, तो ये देखो ट्रांजिशन किस तरह से हो रहा है, या ये ट्रांजिशन हुआ, यहाँ से ट्रांजिशन हुआ, this way only the transition is going on, understood, ठीक है। तो वन एस एनर्जी लेवल से टू एस, टू एस में से might be chance of into the, uh, this one three S also, ठीक है। तो ये तो हो गया excitation of electron by the absorption of radiation. Same way अगर इलेक्ट्रॉन थ्री डी है मैं है या फिर, uh, या थ्री डी में है and want to come into the two P orbital, तो क्या हो जाएगा, emission of radiation, radiation emit करेगा तो क्या हो जाएगा, तो from higher energy level it comes back into the lower energy level, ठीक है। या फिर टू पी में से you know, uh, it go या फिर 2s में से it goes into the 1s again by the emission of radiation. So this is the concept of a hydrogen energy level, या फिर simply you can say the energy level. In fact hydrogen भी नहीं कहेंगे, Hydrogen का तो एक ही 1s ही एनर्जी लेवल है ओनली, ठीक है। बट सिंपली एनर्जी लेवल जहाँ पे 1s energy level, 2s energy level, 2p energy level, 3s, 3p, 3d energy level, 4s, 4p, 4d, 4f energy level, तो ये नंबर ऑफ एनर्जी लेवल्स है फॉर द स्पेसिफिक ऑर्बिट या फिर स्पेसिफिक शेल। समझ में आ रहा है गाइस? अंडरस्टूड? ओके देन, हम्म, तो simply this is the presentation, ठीक है। नाउ ये तो हो गया about the shell. Within the subshell also there might be a transition, ठीक है। सबशेल में भी ट्रांजिशन होता है, अगर डी इलेक्ट्रॉन है, डी ऑर्बिटल्स है, तो डी ऑर्बिटल्स भी स्प्लिट हो जाएंगे, okay, into the two energy level, T two G and E G energy level. तो वहां पे भी होगा, कैसे? जब एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा इलेक्ट्रॉन या फिर एनर्जी इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा, बराबर है। एब्जॉर्ब करेगा तो कहा जाएगा T two G to E G, T two is a lower energy level for the three D orbital and E G is the higher energy level, ठीक है। तो पांच जो ऑर्बिटल्स है ये थ्री डी के, ये भी वापस से स्प्लिट होके दो एनर्जी लेवल बना लेगा, lower energy T two G, higher energy E G. T two G में दो ऑर्बिटल्स होंगे, हायर में तीन ऑर्बिटल्स होंगे, दिस वे ओनली। तो splitting of you know subshell can also be possible by the absorption of energy as well as हम लोग कहेंगे कि by the emission of energy also there might be a chance of a you know transition of a electron only. Understood? So this is all about the overall concept of a transition of electron, ठीक है गाइस, क्लियर हो गया? ओके, आगे चलते हैं फिर फटाफट, will go for the the difference between orbit and orbitals, ठीक है, डिफरेंस लर्न कर लेते हैं and then will go for the that electronic configuration, the most important part, ठीक है। डिफरेंस पे चले जाते हैं, the difference between orbit and the orbital, difference between orbit orbital, ठीक है, इन दोनों का डिफरेंस हम लोग लर्न कर लेते हैं। ओके, चलो फिर ये है अपना ऑर्बिट के लिए एक कॉलम बना लेता हूं। ओके, ऑर्बिट के लिए and this is for orbital. चलो ऑर्बिट एंड ऑर्बिटल, ठीक है, क्या एग्जैक्टली है the point of difference will going to see for the orbit and orbital. देखो गाइस, ऑर्बिट जो हम लोग पढ़ रहे थे वो क्या था? न्यूक्लियस के अराउंड सर्कुलर पाथ और fix circular path. So simply हम लोग कहेंगे the first point of difference, the orbital is is nothing but a definite circular path. Understood? क्या है ये? डेफिनाइट सर्कुलर पाथ है around the nucleus. One orbital, one orbit, two orbit, three orbit, या फिर हम लोग कहते हैं ना K L M N, K shell, S, M shell, N shell, ठीक है, एल शेल। सो ये नंबर ऑफ जो शेल्स है that is called to be orbit. ये क्या है? फिक्स सर्कुलर पाथ है। ऑन द अदर हैंड अगर हम लोग ऑर्बिटल की बात करें, so what, what is orbital? Orbitals are simply a three dimensional region around the nucleus. ठीक है, ऑर्बिटल क्या है? It's a three dimensional region around the nucleus, three dimensional region around the nucleus. समझ में आ गया गाइस? ठीक है, क्या है orbit? Orbit is a definite circular path around the nucleus. Orbital three dimensional region around the nucleus. ठीक है, ये पहला पॉइंट ऑफ डिफरेंस हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं for the second point of difference of the orbit only. ठीक है, ऑर्बिट क्या है? Orbit generally indicated by number, exact number. ठीक है, these are simply numbered by, numbered as, numbered as one two three four. ठीक है, अगर मैं डायग्राम ड्रॉ कर लूँ, से दिस इज न्यूक्लियस, तो ये फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, इस वे से फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ ये है, बराबर है, करेक्ट। यहाँ पे क्या हो जाएगा ऑर्बिटल के लिए? स्पेसिफिक नंबर कोई है नहीं, ठीक है, देयर इज नो नंबरिंग और नो नोटेशन। ठीक है, so simply will write no numbering और नोटेशन। अंडरस्टूड? क्या है? नो नंबरिंग और नोटेशन, एक नो तो स्पेसिफिक नोटेशन है या फिर नंबरिंग है। चलो आगे बढ़ते हैं for the the third point of difference of the orbit. ठीक है, अब जो ये ऑर्बिट है जनरली क्या करता है कि orbit indicates the exact number of electrons. ठीक है, exact position you can say, exact number of electron भी कह सकते हैं, at the same time the exact position of an electron around the atom. ठीक है, और in an atom, around the nucleus, in an atom I can say. ठीक है, व्हाट इज ऑर्बिट? ऑर्बिट क्या कर रहा है? It indicate exact position of an electron. I will write here, indicate exact position of electrons. Okay, क्या कर रहा है? Exact position of electron indicate कर रहा है, बट ऑर्बिटल जो है it do not specify the the definite position of electron around in an atom. ठीक है, orbital will not specify, do not specify the position specify the position of electron. देखो कहीं ऑर्बिट क्या है, indicate exact position of electron, यानी इलेक्ट्रॉन फर्स्ट ऑर्बिट में है, सेकंड ऑर्बिट में है, थर्ड ऑर्बिट में है, ये एग्जैक्टली बता रहा है। ऑर्बिटल वो चीज हमें इंडिकेट नहीं करता, ओके, ऑर्बिटल वो चीज हमें इंडिकेट नहीं करता। नाउ फोर्थ क्या है, फोर्थ देखता है, fourth generally, uh, the fourth step is, या फिर फोर्थ पॉइंट ऑफ डिफरेंस हम लोग कह सकते हैं कि orbital represent the planar motion of electron, ठीक है, जो मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन है that is planar, so it represent, I write here, it represent planar motion, motion of electrons, ठीक है, क्या है, planar motion of electron around the nucleus, understood, planar motion of electron around the nucleus. कौन इंडिकेट कर रहा है, orbital, but orbit, sorry, but orbital क्या कर रहा है, it represents the three dimensional motion around the, um, uh, of the electron around the nucleus, ठीक है, indicate three dimensional motion, dimensional motion, motion of electrons. समझ में आ गया? ओके, तो देखो ये fourth point, it represents the planar motion, orbital indicates the three dimensional motion of electron, ठीक है। आगे बढ़ता है फिर आगे वाला topic, that is fifth point of difference. यहीं पे वो कलर नहीं ले लेता हूं मैं, just remember the orbit and orbitals. The fifth point of difference that is for orbit, generally the number of electrons कितने अकोमोडेट करता है वो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, जहां पे द यू कैन से एक फॉर्मूला है that is two n square number of electrons accommodate by the orbit, ठीक है। ऑर्बिट क्या करेगा, टू एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन, अ, ये करेगा, where n will be the number of a principal quantum number, ठीक है, क्या इंडिकेट करेगा, number of a principal quantum number, understood, principal quantum number. और प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, यानी समझ लो कि से, अ, फॉर फर्स्ट शेल या फिर फर्स्ट, uh, से, uh, ऑर्बिट ओनली, तो ये हो जाएगा one, two into one square that will be two, बराबर है, ओके। अब सेकेंड शेल है समझ लो, हम्म, तो टू इंटू टू स्क्वायर, दो का स्क्वायर कितना, four, four into two that is six. तो so this way the number of orbit, uh, electrons कितना है एग्जैक्टली ये हमें बताएगा, सॉरी uh, बताएगा with the help of a, the formula that is called to be a two n square only, बराबर है। यहाँ पे ऑर्बिटल जो है वो each and every orbital maximum accommodate only two electrons, ठीक है, maximum two electrons, maximum कितने electron, two electrons can accommodate, ठीक है, दो से ज्यादा इलेक्ट्रॉन अकोमोडेट नहीं करता सिंगल ऑर्बिटल, ठीक है, पहला ऑर्बिटल, एक ऑर्बिटल दो से ज्यादा इलेक्ट्रॉन अकोमोडेट करेगा ही नहीं, understood. Okay, and the last point of difference चले जाते हैं, the last point of difference that is, uh, say orbitals are circular in shape. जो अगर शेप जो है ऑर्बिटल का सर्कुलर शेप है, these are circular in shape, ठीक है, कैसा है शेप, तो सर्कुलर शेप में है, correct, these are circular in shape. जैसे कि, uh, if I go with here first, second, third, fourth, एक सर्कुलर शेप में ही है हम लोग एक्सप्रेस कर रहे हैं। But what about this one, यहाँ पे maximum, uh, this sorry orbital, orbital अलग अलग शेप में है, तो orbitals have different shapes. Shape of orbitals हम लोग ऑलरेडी लर्न कर लिखे हैं, ये देखो यहाँ पे, हम्म, या that is p orbital double dumbbell shape, s orbital uh, spherical shape, p orbital sorry dumbbell shape, then, uh, d orbital double dumbbell shape. तो ये, ये अलग अलग ऑर्बिटल के शेप्स है। But what about the this one, orbit का, ऑर्बिट का एक फिक्स शेप है, that is circular shape only, ठीक है, सर्कुलर शेप में ही मिलेगा वो ऑर्बिटल। समझ में आ रहा है गाइस, अंडरस्टूड? ओके, तो these are the points we discuss over here today in today's lecture, that is the difference of orbit and orbitals. At the same time atomic orbitals क्या है, the shape of atomic orbitals हमने, at the same time hydrogen energy level यानी एनर्जी लेवल डिस्कस किया हमने, और उसके बाद transition of electron from one energy level into the another energy level discuss कर लिया हमने, ठीक है guys. I want to complete the electronic configuration in today's lecture, but I think so video की लेंथ बड़ी हो जाएगी शायद से, ठीक है। So better way will go for this particular part in the next lecture, और शायद उसके साथ ही फिर मैं नंबर ऑफ एग्जाम्पल लूंगा, क्योंकि this particular part is very much important exam point of view, क्योंकि वहां पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको एग्जाम में पूछेंगे ऑफ द स्पेसिफिक एलिमेंट। 118 एलिमेंट है हमारे पास हमारे पूरे पीरियोडिक टेबल में, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पूछेंगे। So what are the, the shortcuts and everything details में हम लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे जाएंगे, एंड बट बट ऑब्वियस उसके एग्जैक्टली पहले रूल क्या है वो पढ़ेंगे in the next video only, ठीक है guys. So in the next video will meet, वहां पे हम लोग electronic configuration and how to write the electronic configuration और how to express the electronic configuration ये हम लोग पढ़ेंगे। आज का वीडियो आई होप गाइस आपको अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा होगा तो लाइक कर लेना, चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा गाइस, ठीक है, और अच्छे से पढ़, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। Thank you very much guys.